बोलिए शंभु नारायण भगवान की जय। मेष राशि वाले सबसे बड़े दुश्मन होते हैं ये लोग, यानी कि आपके सबसे बड़े दुश्मन कौन होते हैं? तो आज के इस वीडियो में मैं इसी विषय पे चर्चा करने वाला हूं। आप इन लोगों से सतर्क रहें, नहीं तो बर्बाद होने में समय नहीं लगेगा, क्योंकि दुश्मन हमेशा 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 नुकसान पहुंचाने का ही प्रयास करता है। आप कितना भी उसके साथ अच्छा करने का प्रयास करें, लेकिन जो आपका दुश्मन है वो हमेशा इस फिराक में रहता है, इस ताक में रहता है कि किस प्रकार से इसको डैमेज किया जाए, किस प्रकार से इसको कमज़ोर किया जाए, जो ये हमेशा मेरे नीचे रहे, मेरे अंडर में रहे, दबा हुआ रहे मुझसे। तो आज के इस वीडियो में मैं ये चर्चा करने वाला हूं कि मेष राशि वालों के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं ये लोग। लेकिन मैं जो राशि के बारे में बताऊंगा कि ये राशि मेष राशि की दुश्मन होती है, उसमें हमारा ये मकसद बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उस राशि के लोग आपके परिवार में भी हो सकते हैं, आपके रिलेटिव भी हो सकते हैं, आपके दोस्त भी हो सकते हैं, लेकिन आपको उनसे रिश्ता नहीं तोड़ देना है। अब आप बाप हैं और आपका बेटा उस राशि का है जो मेष राशि के लिए अच्छा नहीं है, तो क्या करोगे? बाप बेटा का रिश्ता थोड़े ही तोड़ दोगे। अगर पति हो आप और आपकी पत्नी उस राशि की है जो मेष राशि के दुश्मन होते हैं, तो क्या करोगे? उससे रिश्ता तोड़ दोगे? नहीं। क्या है इसका अर्थ? इसका अर्थ ये है कि मेष राशि वालों को इस राशि के लोगों से खतरा है, यानी कि उस राशि के कारण जीवन में उनको कई बार हानि उठाना पड़ सकता है, कई बार उनको परेशानी हो सकती है। तो उस परेशानी से बचने का आपको मैं मौका दे रहा हूं, आपको मैं बता रहा हूं कि आप सतर्क रहें, उससे बचने का प्रयास करें, क्योंकि हर बार वो आपको नुकसान पहुंचाएगा। उसमें घाटा उसका भी है, आपके अगर घर के लोग हैं तो, लेकिन उसकी आदत है, बिच्छू को आप कितना भी पानी से निकालोगे तो वो डंक आपके हाथ पर में ही मारेगा। फिर छोड़ दो, फिर पानी में गिर गया, फिर उठाओगे, फिर आपके हाथ पे डंक मारेगा। लेकिन मित्रों, आप हमारे website Mishra for you dot com को एक बार जरूर विजिट करें। यहाँ पे ज्योतिष की दुनिया की सारी वो चीज़ें डाली गई है जो आपके काम की है। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है जिस पर क्लिक करके आप वहाँ पर में पहुँच सकते हो। अगर आप अपने भविष्य के बारे में मुझसे पर्सनली कुछ जानना चाहते हो तो मेरे WhatsApp number seven zero six two seven five seven nine nine six पर संपर्क कर सकते हो। आप वहाँ पर मैं आपके जीवन की हर समस्या का समाधान किया जाएगा। आइए वक्त को बर्बाद न करते हुए सीधा पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं।
लेकिन मित्रों, मेष राशि वाले का कौन मित्र और कौन मित्र नहीं है, यह जानना बड़ा जरूरी है। यदि आपकी मेष राशि है तो आपको इन राशि वालों से दूरी बनाकर रहना चाहिए या उनसे मित्रता कर लेनी चाहिए, यह भी जानना जरूरी है। आपको किस राशि से आ, मित्रता रखना चाहिए या नहीं, आइए जानते हैं। पहले हम दुश्मनी से पहले दोस्ती की बात करते हैं कि आपको किस राशि से दोस्ती करनी चाहिए, कौन से राशि वाले आपके दोस्त बन सकते हैं। मेष राशि वालों की सिंह और धनु राशि वालों से मित्रता बन सकती है, क्योंकि यह तीनों की राशियां अग्नि तत्व प्रधान है। अग्नि तत्व प्रधान अर्थात तीनों ही उग्र और गर्म मिजाज वाले हैं, मतलब इनका आपसी तेल तालमेल या किसी राशि की अपेक्षा बेहतर होता है। इसके अलावा मेष राशि वाले जातक की कुंभ राशि से भी मित्रता ठीक ठाक रहती है। यानी कि अगर दोस्ती करना चाहते हैं आप तो सिंह और धनु राशि वाले के साथ साथ कुंभ राशि के साथ भी आप दोस्ती रख सकते हैं, क्योंकि ये तीनों राशि जो हैं सो उग्र स्वभाव के हैं, गर्मजोशी वाले हैं, क्रोधी स्वभाव के हैं, और आप भी तो ऐसे ही हैं, तो आपका उनके साथ संबंध अच्छा रहेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि मित्रों, इनसे भी पटरी बैठ सकती है आपकी। किन से, आइए जानते हैं। अग्नि तत्व वालों की पटरी वायु तत्व वाले राशि से भी बैठ सकती है, क्योंकि वायु तत्व द्वि स्वभाव वाली राशियां हैं जो कि जल के साथ भी और अग्नि के साथ भी संबंध बैठा लेते हैं। वो कौन सी राशि है? वो है वृष और कन्या। वृष और कन्या राशि वालों के साथ जो संबंध है आपका, वो ना ही बहुत बढ़िया ना ही बहुत खराब, मिला जुला के ठीक ठाक, यानी कि समभाव आप जिसको कह सकते हो, ना दुश्मनी ना दोस्ती, वो आपकी रहने वाली है वृष और कन्या राशि वालों के साथ। अब तो ये भी बात हो गई। <laughs> अब हम उस जगह पर पहुंचे हैं जहां पर मैं हमने लिखा है कि मेष राशि वालों के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं ये लोग। आइए जानते हैं कौन होते हैं वो लोग। कहते हैं कि कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के साथ मेष राशि वालों की पटरी नहीं बैठती है। ये आपस में दोस्त नहीं हो सकते। अगर हो गए तो जीवन भर एक दूसरे से असंतुष्ट ही रहेंगे, या दूसरे शब्दों में कहें तो ये एक दूसरे को धोखा ही देते रहेंगे। धोखा धोखा धोखा।
इसके अलावा आपका विवाद जो है सो मिथुन राशि वालों से भी हमेशा रहेगा और मकर राशि से भी आपकी पटरी नहीं बैठेगी। यह राशि तुला राशि पर भी अपना शासन करना चाहती है। मेष राशि के लोग तुला राशि पर में भी अपना शासन करना चाहते हैं। इसका अर्थ आप समझ रहे हैं? इसका अर्थ ये है कि मेष राशि वालों को कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के साथ तो संबंध बनेगा ही नहीं, ये तो तय है। दोस्ती ही नहीं, साझेदारी से संबंधित कोई भी चीज, चाहे वो आपका बिजनेस ही क्यों ना हो, वो नहीं हो पाएगा सफल। क्योंकि अगर आप मान लो एग्जाम्पल के लिए कि आप मेष राशि के हैं और कोई व्यक्ति वृश्चिक राशि का है, आप दोनों ने मिल करके बिजनेस किया, बिजनेस चलेगा, बिजनेस रन हुआ, दो महीने, चार महीने, छः महीने बिजनेस अच्छा चला, और छः महीने के बाद आप देखेंगे कि वो बिजनेस <laughs> डूबना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे को धोखा देना शुरू कर देंगे। अरे आप दें या ना दें, लेकिन वो अगला जो है वो आपको जरूर धोखा देना शुरू कर देगा। वो इस फिराक में रहेगा कि कब इसको इस बिजनेस से साइड कर दूं, अथवा इस बिजनेस से मैं इतना पूंजी निकाल लूं, इतना पूंजी निकाल लूं कि इसको छोड़ दूंगा, साइड कर दूंगा और मैं अपना बिजनेस को शुरू कर लूंगा। इतना ही नहीं, आप मान लें कि अगर आपने कर्क, वृश्चिक अथवा मीन राशि से विवाह कर लिया, अथवा मैं जो अभी कह रहा हूं उसमें से हमारे बहुत सारे व्यूअर ऐसे होंगे जिन्होंने कर भी लिया होगा, कर भी चुके होंगे, लेकिन मैं जो बता रहा हूं आप अपना एक्सपीरियंस जरूर बताइएगा। अगर आपने कर्क, वृश्चिक अथवा मीन राशि के लोगों से विवाह भी कर लिया तो आपको वहां पर में देखने को मिलेगा कि जीवन में अस्थिरता आ गई है। आप दोनों पति पत्नी एक दूसरे से संतुष्ट नहीं है, छोटी छोटी बातों पर में भी इतनी झगड़ा, इतनी लड़ाई होती है जितना बच्चे या यूं कहूं तो चूहे और बिल्ली का खेल भी उतना नहीं होता। इसलिए आपको चाहिए कि आप कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों से हमेशा सतर्क रहें, नहीं तो हर बार वो आपको धोखा देंगे, हर बार आपके साथ दुश्मनी निभाएंगे। अगर आपके परिवार में भी वो लोग हैं तो संबंध नहीं तोड़ना है, संबंध नहीं तोड़ना है, लेकिन उनसे सतर्क रहना है, उनको भी सतर्क रखना है कि तुम बच के रहो मुझसे अथवा मैं तुमसे बच के रहूंगा, क्योंकि किसी न किसी कारणवश मेरे लिए जो हो सो तुम नुकसान ही पहुंचाओगे, अथवा मैं जो हूं सो ना चाहते हुए भी तुम्हारे लिए नुकसान ही पहुंचा दूंगा, तो घाटा अपना ही है। इसलिए प्रयास करें मेष राशि वाले कि कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों से कम से कम दोस्ती रखने का प्रयास करें, सामान्य संबंध रखने का प्रयास करें, दूरी बनाकर रखने का प्रयास करें, नहीं तो हर वक्त खटपट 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 चलती रहेगी। हाँ, उसमें से एक दो एक्सेप्शन केस हो सकता है कि कुछ लोगों की ना चले। अब मान लो कि कोई आ, मेष राशि का बाप है और वृश्चिक राशि का बेटा है, और बेटा इतना आज्ञाकारी है कि बाप के हर बात को वो मानता है, तो क्या खटपट होगा? नहीं होगा। तो ऐसी स्थिति में नहीं भी हो सकती है, लेकिन वो एक्सेप्शनल केस है। तो आपको मैं अब एक लाइन में फिर से बता देता हूँ कि मेष राशि वाले कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के साथ सतर्क रहें, क्योंकि उनके साथ आपकी पटरी नहीं बैठेगी। इसके साथ साथ धनु राशि वालों के साथ भी आपका संबंध उतना अच्छा नहीं रहेगा। और आपको बता दूं कि आप मिथुन राशि वाले से अगर दोस्ती करेंगे, दोस्ती तो रहेगी लेकिन हमेशा विवाद चलता रहेगा। और तुला राशि वालों के साथ भी संबंध आपका बहुत अच्छा नहीं रहेगा। इसलिए प्रयास करें कि इन तीन चार पाँच राशि से आप थोड़ा सा सतर्क रहें। उम्मीद करता हूं कि हमारे दोस्त इतने, हमारे देखने वाले, वीडियो देखने वाले व्यूअर, दोस्त, फ्रेंड, परिवार के लोग इतने समझदार हैं कि वो अब समझ चुके होंगे कि किससे दोस्ती रखनी है, किससे दुश्मनी रखनी है, अथवा किससे समभाव रखना है, अथवा किससे सतर्क रहना है। अगर आप इनसे सतर्क रहेंगे तो आपके जीवन में परेशानी नहीं आएगी, आपके जीवन में फिर सफलता ही सफलता आएगी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।